नमस्कार दोस्तों, obtuse S पे आप सभी का स्वागत है। मैथमेटिक्स की इस सीरीज़ में अब तक हम लोगों ने काफ़ी कंसेप्ट्स मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट से रिलेटेड हम लोगों ने रिवाइज़ किए हैं। अभी कुछ और कंसेप्ट जानेंगे, तीन क्वेश्चन आज फिर से सॉल्व करेंगे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और उससे रिलेटेड काफ़ी सारे कंसेप्ट हमें सीखने हैं। लेकिन उससे पहले जो लोग भी चैनल पर नए हैं, हमारे जोश को बढ़ाने के लिए, हमारे जज्बे को बढ़ाने के लिए, हमें इसी तरह से एनर्जाइज करने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि आपका सब्सक्रिप्शन हमारे लिए एनर्जी बूस्टर का काम करता है और हम तरह तरह के नए नए अपडेट्स इसी तरीके से एग्ज़ाम के पहले तक आपको लाते रहेंगे और एग्ज़ाम के बाद फिर काउंसलिंग से रिलेटेड सारे अपडेट्स हम कवर करेंगे, ऑथेंटिक अपडेट्स कवर करेंगे और एग्ज़ाम के पहले आपको इसी तरीके से रिवाइज़ कराएंगे हर एक टॉपिक को, जिससे आपको बहुत दिक्कत का सामना ना करना पड़े। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिससे और से ज़्यादा लोग पढ़ें, एक हेल्दी कंपटीशन रहे और फिर सबको मज़ा आए। A square matrix B is a skew symmetric. अब स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स पूछ रहा है तो इस केस में तीन मैट्रिक्स हमें पढ़ने होते हैं। पहला होता है सिमेट्रिक मैट्रिक्स, मैं पूरा रिवाइज करा देता हूँ आप लोग को। Symmetric matrix, M A T matrix, okay. फिर होता है skew symmetric matrix, skew symmetric matrix, और फिर एक होता है ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स। ये तीन मैट्रिक्स हैं। अब इनकी तीनों की हम प्रॉपर्टीज़ देखने जा रहे हैं। पहले मैट्रिक्स की प्रॉपर्टी होती है सिमेट्रिक की, A transpose equal to A, ठीक। ट्रांसपोज करना आप सभी लोग जानते हैं कि रो को कॉलम में और कॉलम को रो में बदल देते हैं। तो अगर ए ट्रांसपोज करने पर आपका ए आ जाए तो वो कहलाता है सिमेट्रिक मैट्रिक्स। और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स होता है अगर आप ए ट्रांसपोज कर रहे हो और वो करने के बाद आपका माइनस ऑफ ए मिले तो वो हो गया स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स। तो थोड़ा सा ही अंतर है सिमेट्रिक मैट्रिक्स और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स में, एक माइनस का अंतर होता है। उसके बाद आता है आपका ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स। ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स में होता है क्या, A into A transpose is equal to identity matrix, यानी ए इंटू ए ट्रांसपोज जब आप करेंगे तो आपको आइडेंटिटी मिलेगा, या आप यही कह सकते हैं कि A transpose is equal to A inverse. तो इस तरीके से ये तीन मैट्रिक्स जो इससे रिलेटेड हैं, इंपॉर्टेंट हैं, और जिनके क्या इनका आ, मतलब ये कैसे पहचाने जाते हैं, क्या इनकी प्रॉपर्टी है, ये आपने अभी देख लिया, ठीक है। क्या रिलेशनशिप है, क्या प्रॉपर्टी है, वो आपने समझ लिया।
अब आते हैं क्वेश्चन पे। तो बी एक स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, तो बी क्या होएगा, B transpose equal to minus B. तो प्रॉपर्टी से देखिए क्वेश्चन कितना आसान हो जाता है। इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको प्रॉपर्टी याद होनी चाहिए। तो पहला क्वेश्चन हो गया। अब चलते हैं एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर, दूसरे क्वेश्चन की ओर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा क्वेश्चन है आपके सामने, देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या बोलता है कि a real matrix A three cross one, B three cross three, C three cross five, D five cross three, E five cross five and F five cross one are given. Matrix B and E are symmetric. तो सिमेट्रिक है मैट्रिक्स बी एंड ई। तो सिमेट्रिक का मतलब आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आप बी ट्रांसपोज करोगे तो वो बी मिलेगा, अभी हमने पीछे ही डिस्कस किया था, और ई ट्रांसपोज करेंगे तो भी आपको ई ही मिलेगा। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। Following statements are made with respect to these matrix. अब कुछ स्टेटमेंट लिखे गए हैं। पहला स्टेटमेंट है matrix product F transpose into C transpose into B into C into F is a scalar. Second statement है matrix product D transpose F into D is always symmetric. अब आपको चूज करना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा स्टेटमेंट गलत है। पहले सिमेट्रिक की प्रॉपर्टी से हमने ये दो चीज़ें लिख दी। अब हमें मैट्रिक्स प्रोडक्ट देखना है इसका। तो एफ ट्रांसपोज जब मैं करता हूँ तो एफ ट्रांसपोज करते ही ये क्या बन जाता है, वन क्रॉस फाइव, ठीक है। और जब मैं सी ट्रांसपोज करता हूँ, सी ट्रांसपोज जब मैं करता हूँ तो ये हो जाता है फाइव क्रॉस थ्री। तो अगर मैं F transpose into C transpose करूँ, दोनों को मल्टीप्लाई करूँ, देखिए ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे क्योंकि यहाँ फाइव फाइव है, और F transpose into C transpose का आंसर आएगा, केवल F transpose into C transpose मैं कर रहा हूँ तो वो मिल जाएगा वन क्रॉस थ्री, ठीक है। तो मुझे क्या क्या मिल गया, पहले इन दोनों मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई हमने किया तो F transpose into C transpose ये हमें मिल गया, क्या चीज़ मिला था अगर आपको याद हो, वन क्रॉस थ्री ये मिल गया। अब नेक्स्ट मैट्रिक्स है बी, ठीक है। अब अगर मैं F transpose into C transpose का मल्टीप्लिकेशन बी से करता हूँ तो बी देखिए है थ्री क्रॉस थ्री, यानी ये थ्री और ये थ्री दोनों मैच कर रहे हैं, इसका भी आंसर आएगा वन क्रॉस थ्री। फिर इसको अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूँ सी से तो सेम केस, सी में है यहाँ थ्री, यहाँ पे भी है थ्री, तो अगर मैं F transpose into C transpose into B into C करता हूँ तो ये भी एग्जिस्ट करेगा और इसका भी आंसर आ जाएगा वन क्रॉस फाइव, क्योंकि ये थ्री थ्री था, यहाँ फाइव है, तो ये वन क्रॉस फाइव। अब है इंटू एफ, अब एफ है फाइव क्रॉस वन, यानी यहाँ फाइव है, यहाँ भी फाइव है पहला नंबर, तो ये भी मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन एग्जिस्ट करेगा। तो F transpose into C transpose into B into C into F it is equal to one cross one, यानी वन क्रॉस वन क्या कहलाता है, एक स्केलर कहलाता है। तो पहला स्टेटमेंट आपका बिल्कुल सही यहाँ से मिल गया। स्केलर मतलब केवल एक एलिमेंट वहाँ पे होगा, तो पहला स्टेटमेंट तो सही है।
आते हैं दूसरे स्टेटमेंट पे। दूसरे स्टेटमेंट पे आते हैं। अभी तक हमारा ये कहीं यूज़ नहीं हुआ है और दूसरा स्टेटमेंट देख कर भी लगता है कि ये कहीं यूज़ नहीं होने वाला। सबसे पहले मैं निकालता हूँ डी ट्रांसपोज। डी ट्रांसपोज होगा थ्री क्रॉस फाइव। हमें फाइंड क्या करना है, सिमेट की ये सिमेट्रिक है। तो ये सिमेट्रिक कब होगा, जब अभी पहले हमें पहले हमें इसका मल्टीप्लिकेशन देखना है कि एग्जिस्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो डी ट्रांसपोज आ गया। उसके बाद एफ है आपका फाइव क्रॉस वन, ठीक है। डी ट्रांसपोज इंटू एफ आपका क्या है, फाइव क्रॉस वन। तो जब आप ये करते हो, दोनों मल्टीप्लाई होंगे तो आपका डी ट्रांसपोज इंटू एफ ये मल्टीप्लाई बिल्कुल एग्जिस्ट करेगा। ये फाइव फाइव है, आपका क्या बनेगा, थ्री क्रॉस वन। उसके बाद फिर आपको ये मल्टीप्लाई करना है डी से। अभी डी क्या है, फाइव क्रॉस थ्री। अब आप देखिए ये और ये एलिमेंट दोनों बिल्कुल ही नहीं मैच कर रहे हैं, तो ये मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन ही एग्जिस्ट नहीं करेगा, यानी ये मल्टीप्लिकेशन नहीं होएगा तो सिमेट्रिक होने का सवाल ही नहीं उठता है। तो यानी सेकंड स्टेटमेंट आपका रॉन्ग है। तो statement one is true and two is false, option number one is correct. तो I hope आपको ये कंसेप्ट समझ में आया होगा कि कैसे चेक करना है कैसे नहीं। तीसरा क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट अपडेट आपको दे देते हैं। CUET MA Economics में अपनी तैयारियों को अगर आप जज करना चाहते हैं तो हमारा टॉपर्स मॉक टेस्ट आप ज़रूर ज्वाइन करिए। ज्वाइन करने के लिए नीचे दिए हुए नंबर पर आप कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। बेहद ही रीजनेबल प्राइस में थ्री फिफ्टी रुपीज़ में आपको मिलता है सेवेंटी प्लस मॉक टेस्ट, जिसके अंदर ढाई हज़ार से भी ज़्यादा क्वेश्चंस हैं। करेंटली सेवेंटी थ्री टेस्ट एक्टिव हैं। ये टेस्ट इंग्लिश मीडियम में है, मतलब लैंग्वेज इनकी इंग्लिश है, टॉपिक वाइज है, लास्ट में कुछ आपके फुल सिलेबस टेस्ट भी हैं। आपके सारे सिलेबस को कवर करते हैं जिससे आपका रिवीजन और बेहतर हो सके। आप उसको लगाएंगे तो आपकी तैयारी आपको आप खुद से जज कर सकते हैं। साथ ही बहुत सारे स्टूडेंट्स चूँकि दे रहे हैं तो एक कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट है, वहाँ पे आप अपने आप को जज कर सकते हैं कि आप कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं। हमारी टेस्ट सीरीज़ इतनी ज़्यादा इफेक्टिव है कि लास्ट ईयर इससे काफ़ी ज़्यादा बेहतर रिजल्ट हमें मिले थे। फ्रॉम रैंक वन, रैंक वन से लेके तमाम अच्छी रैंक इस टेस्ट सीरीज़ से आई। तो आप जो है ज़रूर ज्वाइन करिए, बहुत ही रीज़नेबल प्राइस पर है, मात्र सेवन, अ, थ्री फिफ्टी में आपको इतने सारे टेस्ट दिए जा रहे हैं। और उसको ज्वाइन करने के लिए इस फ़ोन नंबर पर आप कॉल या व्हाट्सएप करिए और टेस्ट सीरीज़ में टेस्ट दे के अपने आप को मूल्यांकन अपना करिए। चलिए चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। ये क्वेश्चन देखिए कंसेप्चुअल वाइज बहुत ज़्यादा अच्छा है। आपको क्या है कि find which of the following question is a correct identity. Three cross three matrix एक है, पी क्यू और आर थ्री क्रॉस थ्री है तीनों मैट्रिक्स। अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे एक करंट मतलब करेक्ट क्या होगा ये फाइंड करना है। तो क्या करेक्ट होगा ये फाइंड करने के लिए हम, अ, मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन का जितना भी बेसिक रूल्स हैं वो हमारे दिमाग में होना चाहिए मल्टीप्लिकेशन के, केवल बेसिक रूल्स से काम हो जाएगा। क्योंकि थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स है इसलिए कोई भी मल्टीप्लिकेशन बहुत ही आसानी से एग्जिस्ट करेगा, बट, बट उसके कुछ रूल्स होते हैं। तो पहला देखते हैं, जब आप इस तरह से ब्रैकेट ओपन करते हो तो P मल्टीप्लाई होगा तो क्या आएगा, P Q प्लस ये आएगा P into R, R into P नहीं आएगा, P इंटू आर आएगा। तो इसलिए ये तो पहला गलत है। आप पी आर को आर पी के बराबर मैट्रिक्स में आप जान रहे हो कि आप नहीं कह सकते हैं, ठीक है। हालांकि वो भी थ्री क्रॉस थ्री के मैट्रिक्स होंगे बट उन्हें इक्वल नहीं आप कह सकते हैं। तो ये पहला क्वेश्चन, पहला तो गलत हो गया। सेकंड देखते हैं। सेकंड सीधे सीधे फार्मूले को एक्सपेंड कर दिया गया है बट ये भी गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखें, थोड़ा सा मैं क्लियर करके लिखता हूँ, तो पहला तो आपको गलत मिल गया है। अब देखिए P माइनस क्यू का होल स्क्वायर को मैं ऐसे लिख सकता हूँ ये। अब मैं जब मल्टीप्लाई करूँगा तो P का पहले मल्टीप्लाई होगा P माइनस क्यू में, तो आएगा क्या, P square minus P Q, ये आएगा। फिर Q का जब मल्टीप्लाई होगा तो आएगा minus Q P plus Q square. तो वही बात है, पी क्यू और क्यू पी कभी इक्वल नहीं होंगे, ठीक है। बहुत ही रेयर वो केस होता है जहाँ इक्वल होते हैं, यहाँ इक्वल नहीं होंगे। हालांकि मल्टी, मल्टीप्लिकेशन एग्जिस्ट करेगा बट ये आप इक्वल नहीं लिख सकते हैं। जब आप इन्हें इक्वल नहीं, नहीं लिख सकते तो आप इसे टू पी क्यू भी नहीं लिख सकते, इसलिए ऑप्शन बी भी आपका इनकरेक्ट है। ऑप्शन सी पे आते हैं। सी का ऑप्शन देखिए, P प्लस क्यू ऐसी कोई प्रॉपर्टी डिटर्मिनेंट में एग्जिस्ट करती ही नहीं है, तो सी ऑप्शन भी आपका गलत है। डी पे आते हैं। अब देखिए यहाँ पे मैं बस बीच में प्लस कर दे रहा हूँ, तो आपने किया P square plus P Q plus P Q मिल गया आपको, प्लस फिर Q P plus Q P भी मिल गया और प्लस क्यू स्क्वायर, तो ये चारों चीज़ें मिल गई आपको, इसीलिए ये क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। तो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, बिल्कुल इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, केवल आपका बेसिक मल्टीप्लिकेशन का रूल यहाँ पर यूटिलाइज किया जा रहा है। तो उम्मीद है क्वेश्चन और कंसेप्ट आपको समझ में आए होंगे, और अब आप अगर गलतियाँ हो भी रही होंगी तो अब गलतियाँ आपसे नहीं होंगी। तो, अ, बिल्कुल इस तरह से पढ़ते रहिए और सीखते रहिए चीज़ों को। और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आपको कुछ कहना है या कोई क्वेरी है कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। चैनल को सब्सक्राइब किए रखिए और हाँ, टेस्ट सीरीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए। एग्ज़ाम में अच्छा रैंक लाना है तो टेस्ट सीरीज़ ज़रूर ज्वाइन करिए। धन्यवाद।